Hi everyone, welcome to our YouTube channel Black Diamond. तो आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और जो इस चैनल पे नए हैं, अगर आप HEMM operator की वैकेंसी की तलाश कर रहे हैं तो बहुत सारा मैं वैकेंसी से रिलेटेड वीडियो पहले भी लाया हूँ। आपको पता इसलिए नहीं है क्योंकि चैनल थोड़ा सा कम फेमस है। कारण यह है क्योंकि माइनिंग सेक्टर में ही मैं सिर्फ वीडियो बनाता हूँ जब वैकेंसी आता है। तो माइनिंग सेक्टर में HEMM का बहुत सारा वैकेंसीज आता है, बहुत सारा ऐसा कंपनीज़ के बारे में मैं बताता हूँ जिसके बारे में लोगों को पता नहीं हो पाता है। तो ऐसे ही वीडियो से रिलेटेड अपडेट रहने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। सब्सक्राइब बटन को हिट करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। फ्री है, कुछ ऐसा चार्जेस वगैरह नहीं लग रहा है, तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। आते हैं वीडियो पे। अगर आप ये वैकेंसी वाला नोटिफिकेशन देख चुके हैं HEMM वाला, तब भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लास्ट तक वीडियो को देखिएगा, क्योंकि मैं आज बताने वाला हूँ सिलेबस क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या है, किस टाइप के क्वेश्चन पूछेंगे। मैं क्वेश्चन भी दिखाऊंगा प्रीवियस ईयर का। साथ ही साथ मैं ये भी बताऊंगा कि अगर आप डिप्लोमा वाले कैंडिडेट हैं तो कैसे अप्लाई कर सकते हैं, या क्या तरीका है, कुछ तरीका है क्या फ्यूचर में क्या हो सकता है, क्या अगर HEMM पकड़ लेंगे जॉब तो फिर फ्यूचर में हम ओवरमैन सरदार में स्विच कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, पूरा डिटेल में बताते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हैं तो कमेंट सेक्शन में एक बार बता दीजिएगा कि कर लिए हैं, या कुछ भी बोलिएगा जो आपको ठीक लगता है। अपना कोई मैसेज है तो ज़रूर कन्वे कीजिएगा। NCL की तरफ से ये वैकेंसी निकाला गया है और NCL के ऑफिशियल साइट में जाके मैंने वेरीफाई किया है तो ये वैकेंसी रियल है। N C L C I L dot in में जाके रिक्वायरमेंट सेक्शन में आप देख सकते हैं, पहला ही नंबर पे जो नोटिफिकेशन है, employment notification for direct requirement for various post of HEMM operator training in NCL। इसमें जाके हिंदी इंग्लिश दोनों में नोटिफिकेशन है, आप जो भी भाषा को प्रीफर करते हैं उस भाषा में जाके डाउनलोड कर सकते हैं। हमने अभी इंग्लिश में किया है, मैं आपको बता देता हूँ पूरा डिटेल में। देखो, HEMM operator में जो पोजीशंस है, डेजिग्नेशन का नेम है, वो कौन कौन सा है मैं बताता हूँ। Shovel operator trainee, dumper operator trainee, surface miner operator trainee, dozer operator trainee, grader operator trainee, payloader operator trainee, crane operator trainee. इसके बाद इसमें कौन अप्लाई कर सकते हैं, तो इसमें वही बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने टेंथ किया हो, या तो हाई स्कूल किया हो, या उसके कोई इक्विवेलेंट डिग्री किया हो। अगर हायर किए हैं तब भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं है। साथ ही साथ ये टेंथ तो आपके पास होना ही चाहिए, साथ ही साथ आपके पास H M B, H M B का मतलब होता है हैवी मोटर व्हीकल लाइसेंस, ये लाइसेंस भी आपके पास अगर है तो अप्लाई कर सकते हैं। अगर ये लाइसेंस नहीं है कोई बात नहीं, आपके पास ट्रांसपोर्ट लाइसेंस जो इशू किया जाता है आरटीए या आरटीओ के द्वारा, अगर एचएमबी नहीं है तब भी, अगर ट्रांसपोर्ट लाइसेंस है तब भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी स्टेट में हो आप अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी स्टेट के आपके पास सर्टिफिकेट है आप अप्लाई कर सकते हैं।
ठीक है, चलिए इसके लिए जो पोस्ट है वो कुछ जोड़ जोड़ के कैटेगरी में होल के टोटल 338 पोस्ट है, तो ठीक ठाक वैकेंसी है, अच्छा खासा वैकेंसी है। हालांकि पिछली बार थोड़ा ज़्यादा आया था, बट कोई बात नहीं। <clears throat> इसमें जो क्रूशियल डेट रखा गया है मैं पूरा पूरी एक बार बता ही देता हूँ। <clears throat> क्रूशियल डेट क्या होता है? क्रूशियल डेट का मतलब होता है कि भैया इसी डेट के हिसाब से आपको हिसाब किताब करना है कि आपका एज कितना हो रहा है, आपका एच एम बी का लाइसेंस इतना दिन तक बन जाना चाहिए, इसके बाद वाला वैलिड नहीं है। और ये जो डेट है ये लास्ट डेट ऑफ फॉर्म भरने का डेट है, क्रूशियल डेट, यानी 31/8/2023 ये आपका क्रूशियल डेट है। इसी के हिसाब से एज वगैरह सब डिसाइड किया जाएगा। ओके, चलिए इसके बाद आप बात करते हैं एलिजिबिलिटी और परसेंटेज का। तो बोला गया है कि मैट्रिक में कम से कम आपका 55% होना चाहिए अगर आप जनरल या ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के कैंडिडेट हैं तो। अगर ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर वाले हैं तो 50% आपका मार्क्स होना चाहिए मैट्रिकुलेशन में, और अगर एससी एसटी हैं तो आपका 45% मार्क्स होना चाहिए आपका मैट्रिकुलेशन में। ठीक है, चलिए मैट्रिकुलेशन में छः पेपर का नंबर जोड़ के नंबर निकाला जाता है, अगर ज़्यादा पेपर है तो हटा के छः पेपर का आप जोड़ के इसमें डाल सकते हैं। इसके बाद अब आते हैं और आगे आपका पैसा कौड़ी क्या मिलेगा, हिसाब किताब क्या मिलेगा। भाई साहब देखिए यहाँ पे एक होता है डेली वेजेज और एक होता है मंथली वेजेज, मंथली रेटेड और डेली वेजेज। तो ये आपका डेली रेटेड में आता है, डेली वेजेज में आता है। तो डेली वेजेज में बोला गया है कि 1502 रुपया पर डे आपका पैसा दिया जाएगा। अगर आप इसको 26 से इंटू करेंगे तो लगभग उनचालीस हज़ार रुपया होता है, और उसमें थोड़ा बहुत अलाउंस वगैरह जोड़ेंगे या ओटी वोटी मिल जाता है तो चालीस हज़ार से ऊपर हो जाता है। तो एक जेन्युइन एक डिसेंट सा सैलरी आप कह सकते हैं कि ठीक ठाक अच्छा खासा सैलरी है, क्योंकि प्राइवेट में अगर आप एच ई एम एम का काम कर रहे होंगे तो मुझे उम्मीद है कि बीस हज़ार, बाईस हज़ार, चौबीस हज़ार, पच्चीस हज़ार तक जनरली जाता होगा। अगर बहुत अच्छी कंपनी है तो तीस जाएगी, उससे ज़्यादा नहीं जाता। पच्चीस से ज़्यादा जनरली कोई कंपनी में HEMM operator का नहीं जाता है ओपन कास्ट में, ज़्यादातर कंपनी में। अगर पच्चीस से ज़्यादा है तो समझिए कि आप अच्छी, एक अच्छी कंपनी में काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट में आपको यहाँ पे NCL में चालीस हज़ार रुपया के आसपास आपको कुल मिलाकर के चालीस बयालीस हज़ार रुपया स्टार्टिंग सैलरी आपका मिल जाएगा। ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या बोला है, यहाँ पे बोला गया है कि सबसे पहले आपको तीन साल का ट्रेनिंग में रखा जाएगा, ट्रेनिंग इसलिए बोला गया है। इसके बाद फिर आपको हटा के कैटेगरी डी से यानी कैटेगरी वन में पहले आपको रखा जाएगा तीन साल ट्रेनिंग पीरियड में, उसके बाद फिर आगे बढ़ाया जाएगा। लेकिन ट्रेनिंग पीरियड में क्या सैलरी वगैरह नहीं मिलेंगे? जी बिल्कुल मिलेगा, पंद्रह सौ दो रुपये आपको सैलरी मिलेगा। तो मान के चलिए ट्रेनिंग पीरियड में चालीस हज़ार है, फिर बाद में आपको और भी ज़्यादा पैसा मिलेगा। तो आपका लाइफ सेट है अगर HEMM operator का पोस्ट में आप काम करना चाहते हैं तो। आगे का यहाँ पे इंग्लिश में पूरा हिसाब किताब लिखा है, मैं आपको पूरा डिटेल में समझा देता हूँ क्या है। आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है। फॉर्म भरते टाइम हो सकता है आपसे डॉक्यूमेंट मांगे, यानी एच ई एम एम का मतलब एच एम पी लाइसेंस मांगे, टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करना हो, फोटो हो, ओ बी सी कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह हो, तो फॉर्म आप ऑनलाइन भरेंगे NCL के पोर्टल में जाके। अगर आप कहेंगे तो मैं वीडियो बना दूंगा कैसे फॉर्म भरना है।
फॉर्म भरने के बाद फिर आपको एक सेंटर दिया जाएगा। जो सेंटर है वो बहुत ही लिमिटेड सेंटर है, टोटल शायद छः सेंटर है मेरे हिसाब से, है ना, छः बड़े बड़े सेंटर आपके पड़ेंगे, जिसमें एकदम लिमिटेड है। जैसे नागपुर सेंटर हो सकता है, ठीक है, नागपुर सेंटर हो सकता है, अहमदाबाद सेंटर हो सकता है, कोलकाता सेंटर हो सकता है, ठीक है, इसके बाद दिल्ली सेंटर हो सकता है, है ना। तो ये सब सेलेक्टेड कुछ छः जगह, छः जगह के आसपास छः जगह सेंटर है। अगर ज़्यादा कैंडिडेट का एप्लीकेशन गिरता है, जो कि जनरली आएगा, जनरली आएगा, क्योंकि पिछली बार जो वैकेंसी में जो एप्लीकेशन आया था वो पैंतीस हज़ार के आसपास आया था, पैंतीस हज़ार सीट मतलब आया था, तो सेंटर फुल हो गया था, तो इसलिए बहुत सारा लोकल सेंटर बनाना पड़ा था। तो इस बार भी ऐसा ही उम्मीद है, क्योंकि NCL का लोगों को बहुत बेसब्री से इंतज़ार रहता है, HEMM operator का वैकेंसी का बहुत इंतज़ार रहता है, तो इस बार भी चांसेस है कि फॉर्म बहुत ज़्यादा आने वाले हैं, ठीक है। चलिए <clears throat> अपर एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा, जो नियम है, माने कि जो एस सी एस टी हैं वो उनका अगर उम्र हो गया है, है ना, तो भी आप पाँच साल एक्सटेंड कर सकते हैं, पाँच साल आपका एज जो है वो ज़्यादा रहेगा, ठीक है, बाकी पोस्ट के लिए। ओके, मतलब ये हुआ कि मैं आपको बताता हूँ हिसाब किताब क्या है भाई साहब। एज में क्या है, आपका 18 साल से कम नहीं होना चाहिए अगर ये फॉर्म को भर रहे हैं आप, और क्रूशियल डेट में यानी 31 अगस्त तक आपका 30 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। 30 साल से ज़्यादा कुछ केस में आपका एक्सेप्ट किया जाएगा। अगर आप ओबीसी कैटेगरी में आते हैं, नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं, तो 3 साल जोड़ दिया जाएगा, यानी कि 33 साल तक आप फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप एस सी एस टी में आते हैं तो 35 साल तक आप फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप एक्स सर्विसमैन कैटेगरी में आते हैं तो फिर 3 साल आपको और एक्सेस रिलैक्सेशन दिया जाएगा। ओबीसी में 6 साल दिया जाएगा, एस सी एस टी में 8 साल दिया जाएगा। यानी कि NCL में अगर आप काम कर रहे हैं तो उस कंडीशन में आपको ओबीसी वाले हैं तो ओबीसी वाले में आपका 6 साल जोड़ दीजिएगा, मतलब 36 साल तक आप फॉर्म भर सकते हैं। और अगर एस सी एस टी हैं तो 50 साल तक फॉर्म भर सकते हैं, पूरा मैक्सिमम एज यही लिखा हुआ है, ठीक है। आप ऐसे करके आप इसको पूरा डिटेल में चाहें तो पढ़ सकते हैं, बाकी मैंने बता ही दिया काम का चीज़। चलिए ये हो गया। अब आते हैं आगे भाई साहब, ऑनलाइन आपको फॉर्म भरना है, हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ी है, इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए, लेकिन अब रखा गया है तो क्या ही कह सकते हैं। चलिए अभी पूरा क्या आगे का कंडीशन है, क्या होगा वो मैं बताता हूँ। सबसे पहले आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे, फॉर्म भरने के बाद फिर आपको एडमिट कार्ड आएगा। एडमिट कार्ड आएगा तो उसमें सीबीटी एग्जाम सेंटर पड़ेगा, ठीक है। सीबीटी क्या होता है? सीबीटी होता है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। जितने भी पोजीशन है सबके लिए एक ही गो एग्जाम होगा, सबका क्वेश्चन पेपर एक ही रहेगा, खाली सेट अलग अलग रहेगा एबीसीडी, लेकिन क्वेश्चन वही रहेगा, फेंट देगा खाली सब क्वेश्चन इनको। तो क्वेश्चन का पैटर्न क्या रहेगा मैं आपको दिखाता हूँ, बता के कोई शायद आपको थोड़ा समझने में समझ समस्या हो। मैं पिछले साल का क्वेश्चन आपको दिखाता हूँ।
तो ये HEMM Northern Coalfield Limited के तरफ से ही निकाला गया है, ये सेट ए है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो HEMM operator का ही ये क्वेश्चन पेपर है, ऑल लिख के यहाँ कॉमन पेपर है। पहले पिछले बार में क्या हुआ था, पिछले बार में पेपर बेस्ड एग्जामिनेशन हुआ था, इसीलिए पेपर बुकलेट दिया गया था और ये बुकलेट बहुत के पास शायद अभी मिल जाएगा। तो अगर आप कहेंगे तो मैं इसको अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, मैं डाल ही दूंगा, आप जाके वहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। नहीं बुझा रहा कुछ तो समझिएगा, आपको कोई भी वीडियो प्ले कर लेना है या फिर डिस्क्रिप्शन में जाना है और डिस्क्रिप्शन में देखिएगा यहाँ टेलीग्राम का कहीं पे लिंक होगा, ठीक है। <clears throat> यहाँ देखिएगा टेलीग्राम का लिंक है, उस टेलीग्राम लिंक में क्लिक कीजिएगा तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल में चले जाएंगे, फिर वहाँ ज्वाइन कर लेंगे तो फिर आपका <clears throat> वहाँ से क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। देखिए क्वेश्चन पेपर में क्या है, आपको मैं एक आध पैटर्न दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए बोला गया at present who is the chief minister of Tripura, Tripura के वर्तमान सीएम साहब कौन है। तो मतलब एक तरह से कहा जाए तो current affair plus static GK, ये स्टैटिक जीके का क्वेश्चन नहीं है, ये डायनेमिक जीके का क्वेश्चन है। डायनेमिक जीके, डायनेमिक जीके <clears throat> है ना, ये है। प्लस अगर आप क्वेश्चन को और देखेंगे तो इसमें रीजनिंग भी पूछा है और प्लस मैथ भी पूछा है। तो कुल मिलाकर के कहा जाए तो जीके जीएस पूछता है, करंट अफेयर और रीजनिंग पूछता है, ठीक है। Reasoning, math, GK, GS, current affair, यही सब पूछता है। क्या इंग्लिश का अलग से क्वेश्चन रहता है क्या? देखो पिछले साल इंग्लिश का क्वेश्चन देखने को नहीं मिला था और इस साल भी ऐसा ही पैटर्न, क्योंकि वो हमेशा से दोहराता है, तो इंग्लिश का अलग से क्वेश्चन नहीं रहेगा। अगर एक आध रहता भी तो वो रीजनिंग से ही डिपेंडेंट होगा, ठीक है। आपका करंट अफेयर रहेगा, स्टैटिक जीके माने ऐसा जीके जो चेंज होते रहता है, आज त्रिपुरा का सीएम कौन है, आज झारखंड का सीएम कौन है, आज मध्य प्रदेश का सीएम कौन है, आज मध्य प्रदेश का राज्यपाल कौन है, तो ये सब स्टैटिक जीके में आता है, मतलब डायनेमिक जीके में आता है। और स्टैटिक जीके मतलब होता है जो चेंज नहीं होता है, जैसे सबसे लंबा नदी कौन सा है, है ना, हिमालय पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंचा चोटी कौन सा है, ये सब क्वेश्चन जो है वो स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है। इसके बाद रीजनिंग भी पूछा जाता है, रीजनिंग भी आपका क्वेश्चन रहेगा और मैथ भी रहेगा। अब इसमें क्या है, इसमें कोई कैटेगराइजेशन नहीं है कि मैथ इतना नंबर का रहेगा, रीजनिंग इतना नंबर का रहेगा। लेकिन मैं एक चीज़ बताता हूँ क्वेश्चन पेपर देखने के बाद, जो जीके जीएस और करंट अफेयर वाला पोर्शन है ये लगभग ये सबसे ज़्यादा होता है पेपर में। इसमें इस क्वेश्चन में देखेंगे ना प्रीवियस सेट में तो लगभग 40 क्वेश्चन खाली जीके जीएस और करंट अफेयर का था। अब इसको अगर स्क्रॉल करके देखेंगे, मैं दिखाई देता हूँ यार, देखो यहाँ पे जीके का क्वेश्चन दिख रहा है आपको, सब इलेक्शन कमीशन कौन है, who is the present trophy वगैरह, गेम गेम वेम वाला करंट अफेयर वाला भी दिख रहा होगा आपको। स्क्रॉल करते जाएंगे करते जाएंगे तो देखेंगे आपको बहुत सारा क्वेश्चन मिलेगा। 40 क्वेश्चन लगभग इसमें देखेंगे आप करंट अफेयर जीके जीएस के मिलेंगे। 41 नंबर से देखिए मैथ स्टार्ट हो रहा है, 41 नंबर को देखिएगा, ये man complete a journey of 10 hour, तो ये बेसिकली मैथ का क्वेश्चन है। तो मतलब जीके जीएस और करंट अफेयर का क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछता है, तो इस पर आपको फुल्ली फोकस करना पड़ेगा, ठीक है, इसको आप दरकिनार नज़रअंदाज नहीं कर सकते। इसके बाद मैथ का भी क्वेश्चन है, ऐसा नहीं है मैथ का क्वेश्चन नहीं है, लेकिन मैथ और रीजनिंग का क्या है कि कुछ फिक्स नहीं है भाई साहब, कुछ ऐसा फिक्स नहीं है। मैथ जनरली 10 भी पूछ सकता है, 12 भी पूछ सकता है, 15 भी पूछ सकता है, 20 भी पूछ सकता है, लेकिन 20-22 से ज़्यादा नहीं गया है मैथ का भी क्वेश्चन। आप अगर इसको देखेंगे तो आपको भी इसमें देखने को मिलेगा। मैथ और रीजनिंग को क्या है कि फेंट दिया है, फेंट दिया का मतलब है कि मिला दिया है क्वेश्चन, तो आपको खोजने में थोड़ा समस्या होगा, है ना। चलिए, तो कुल मिलाकर के मान के चलिए कि जीके जीएस बहुत ज़्यादा पूछता है, बहुत ज़्यादा भाई साहब, ठीक है। इसके बाद क्या है, इसमें कुछ और भी क्वेश्चन होते हैं, क्या होते हैं मैं बताता हूँ। यहाँ पे ना ट्रैफिक रूल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे मैं आपको एग्जांपल में देना दिखाना चाहता हूँ, आपको शायद समझ में आ जाएगा। एक मिनट, यहाँ पे देखिएगा एक सिंबल दिया हुआ है और बोला गया है बताओ what does this road sign means. मतलब यहाँ पे सिंबल दिया है और लिखा है यह निशान क्या इंगित करता है। क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आप हिंदी मीडियम में पढ़ें तो भी आपको कोई समस्या होने वाला नहीं है, हिंदी में भी आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा। अगर सीबीटी है तब भी रहेगा, आप हिंदी को चूज करके हिंदी में पूरा पूरी एग्जाम दे सकते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा सिंबल दिया है, तो इस टाइप का ट्रैफिक रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछेगा। B S four, B S six, B S three कौन सा मॉडल का गाड़ी भी चल रहा है, तो आपको ट्रैफिक रूल वाला क्वेश्चन भी थोड़ा सा देख लेना पड़ेगा। दो चार को वीडियो में यूट्यूब में वीडियो देख लीजिएगा, आपका काम चल जाएगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर के कहा जाए तो जीके जीएस का क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, ठीक है, जीके जीएस का क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैथ, रीजनिंग और ट्रैफिक रूल का भी क्वेश्चन है। तो कुल मिलाकर के यही है हिसाब किताब भाई साहब, जो यहाँ पे लिखा नहीं है पूरा डिटेल में, मैं इसलिए बता पा रहा हूँ क्योंकि प्रीवियस ईयर का मैं क्वेश्चन को पूरा एनालिसिस किया हूँ, इसलिए मैं बता पा रहा हूँ। बाकी यहाँ पे ऐसा कुछ लिखा नहीं है डिटेल में, बाकी आप चाहें तो पूरा पूरी इंग्लिश में चाहें तो या हिंदी में चाहें तो नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं। आगे का और मैं बात बता देता हूँ, जो फॉर्म भरने का स्टार्टिंग डेट है वो नौ आठ दो हज़ार तेईस से है, इकतीस आठ दो हज़ार तेईस तक है। फॉर्म भरने का डेट अभी बचा हुआ है, आप चाहें तो भर सकते हैं, बाकी चीज़ें आपको वेबसाइट में ही बता दी जाएंगी। ये तो हो गया पूरा पूरी हिसाब। अभी देखो ऐसा है कि कोई बंदा मान के चलो डिप्लोमा किया है, ठीक है, डिप्लोमा इन माइनिंग है किसी के पास, प्लस ओवरमैन या सरदार का सर्टिफिकेट, ठीक है, ओवरमैन या सरदार का सर्टिफिकेट, वो बंदा क्या इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है? नहीं कर सकते हो भाई सिर्फ, क्योंकि एचएमबी का लाइसेंस आपको चाहिए। अगर आप एचएमबी का लाइसेंस कुछ भी करके, कुछ भी करके मीन्स आप समझ ही रहे होंगे, जुगाड़ लगा के कुछ भी करके अगर इकतीस तारीख तक बनवा सकते हैं, इकतीस तारीख तक बनवा सकते हैं, और अगर एचएमबी नहीं बनता है तो ट्रांसपोर्ट रूल के हिसाब से जो अब मैंने बताया थोड़ा देर पहले, अगर वो भी बनवा सकते हैं तब भी, तब भी आप इकतीस आठ दो हज़ार तेईस से पहले अगर बनवा सकते हैं, है ना। क्या होता है कि मैं थोड़ा प्रैक्टिकल चीज़ बताता हूँ। बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं जिसमें ट्रैफिक रूल थोड़ा टाइट है, तो क्या होता है कि <clears throat> आपको मतलब बार बार जाना पड़ता है, देखना पड़ता है, डेमो वगैरह देना पड़ता है, और कुछ जगह पे थोड़ा हल्का भी है, है ना। मैं करप्शन को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ भाई साहब, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि एचएमबी का लाइसेंस अगर आपको मिल जाता है किसी भी तरीके से तो फिर आप अप्लाई कर सकते हैं। होगा क्या इससे, अगर होता है तो, अगर नहीं होता है कोई बात नहीं, इतना मगजमारी मत करो।
अगर आप सोच रहे हैं कि HEMM Operator में आप चले जाएंगे तो फिर आपका करियर आगे डिप्लोमा माइनिंग में नहीं हो सकता, ऐसा नहीं है, क्योंकि डिपार्टमेंटल वैकेंसी हर साल हर साल दो साल में निकलता ही है, Coal India का भी और NCL का सेपरेट भी, जिसमें बोला जाता है कि ओवरमैन सर्टिफिकेट के लिए या ओवरमैन एग्जाम के लिए या ओवरमैन पोस्ट के लिए कौन-कौन एलिजिबल है, एग्जाम दे सकते हैं। तो डिपार्टमेंटल जब निकलेगा ना तो HEMM वाला अगर एक साल भी काम किए हैं आप उस कंपनी में तो आप ओवरमैन में जाने के लिए एलिजिबल होते हैं। वहाँ पे ये नहीं बोलता है कि ओवरमैन के पोस्ट पे या सरदार के पोस्ट पे एक साल काम करना चाहिए, वहाँ पे बोलता है कि कंपनी में एक साल काम करना चाहिए, तब आप ओवरमैन सरदार का फॉर्म भर के जा सकते हैं। तो जिसके पास HMB है, कुछ बच्चे बना के रखे हैं, सातिर हैं, तो वो उनके लिए अच्छा गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, वो अपने NCL में चले जाओ भाई साहब। NCL में जाने के बाद साल डेढ़ साल के बाद आप जब डिपार्टमेंटल वैकेंसी आएगा ओवरमैन सरदार का, तो आप एग्जाम दीजिएगा और अपना निकाल लीजिएगा। उसमें का कंपटीशन भी बहुत कम रहता है, बहुत कम मतलब बहुत ही कम हो, सीट बच जाता है भाई साहब, सीट अगला साल निकालना पड़ता है बैकलॉग पे, ऐसा कंपटीशन रहता है। तो वहाँ पे आपको बहुत बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है। चलो I hope यहाँ तक मैं आपको कोई डाउट नहीं हुआ होगा, है ना। और जितना भी मेन मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने कवर कर दिया। अगर कुछ मुझसे छूट गया है तो मुझे बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। चैनल को नए हैं चैनल पे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए keep watching, keep supporting, till then जय हिंद।